ये एग्जाम्पल थर्ड, ये प्लेयर ए दे रखा है, ये प्लेयर बी। प्लेयर ए की टू स्ट्रेटजीज x1 या फिर x2, x2 होता है 1 माइनस x1, क्योंकि x1 plus x2 equals to 1। इसका नाम दे दिया फर्स्ट स्ट्रेटेजी और इसको दे दिया अपन ने सेकंड। क्लियर? ये कंडीशन आ गई। इसके लिए पे ऑफ मैट्रिक्स अपने को गिवन है। ये गिवन पे ऑफ मैट्रिक्स है। इसमें सबसे पहले इसको लिख रखा है कि ग्राफिकल से सॉल्व करो। ग्राफिकल के लिए यहाँ तो दो रो होनी चाहिए या दो कॉलम होने चाहिए, तभी सॉल्व कर सकते हैं। क्लियर? तो सबसे पहले चेक करें सैडल पॉइंट है या नहीं है। रो में मिनिमम -2, ये 0, कॉलम में मैक्सिमम उसको स्क्वायर में लो। तो गिवन पे ऑफ मैट्रिक्स में सैडल पॉइंट एग्जिस्ट नहीं है। गिवन पे ऑफ मैट्रिक्स में सैडल पॉइंट एग्जिस्ट नहीं है। क्लियर? अब इसमें सैडल पॉइंट एग्जिस्ट नहीं है। अब अपन इसको ग्राफिकल से सॉल्व करना है, तो क्या होगा? B dash pure strategy, A dash expected pay off. Clear? तो ये बी की प्योर स्ट्रेटेजी आ गई और ये ए की एक्सपेक्टेड पे ऑफ आ गई। अब बी की प्योर स्ट्रेटेजीज कौन सी है? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड, फोर्थ और ये फिफ्थ। ए की एक्सपेक्टेड पे ऑफ क्या है अपने पास, इसके अकॉर्डिंग निकालेंगे। ये फर्स्ट के लिए बात कर रहा है, बी की प्योर स्ट्रेटेजी, ये first column 2 into x1 plus 1 into 1 minus x1, तो ये हो जाएगा x1 plus 1। Second के लिए ये हो जाएगी condition x1 0 into 1 minus x1, तो ओनली क्या आ जाएगा x1, 0 x1 plus 3 1 minus x1। ये आ गई अपने पास कंडीशन minus 3 x1 plus 3। Fourth के लिए minus 2 x1 2 1 minus x1, क्या आ जाएगा minus 4 x1 plus 2। Fifth 3 x1 और 1 माइनस x1।
2x1 plus, clear. तो ये जो अपने पास B की प्योर स्ट्रेटेजी थी 5 थी, वो Y की फॉर्म में या first second third fourth fifth है ये, और A की एक्सपेक्टेड पे ऑफ आ गए अपने पास। अब अपन देखिए इसमें कंडीशन, इसके लिए ग्राफ बनाए, ये x1, ये एक्सपेक्टेड ऑफ V, clear, ये x1 और ये एक्सपेक्टेड ऑफ V, और ये फर्स्ट स्ट्रेटेजी, ये सेकंड, इनके बीच डिस्टेंस 1 है तो यूनिट लेंथ, ये आ गई कंडीशन। अब अपन देखें ये आया एक्सपेक्टेड ऑफ V, इसमें कंडीशन आई अपने पास फर्स्ट, इसमें कहाँ तक जा रही है देखो कंडीशन, x1 में 3 तक पॉजिटिव है, ये 1 2 3, नेगेटिव में -1 -2, डिस्टेंस सेम लेना, और इसमें 3 तक 1 2 3, ये 0, क्लियर, ये आ गई कंडीशन। अब अपन देखें इसमें कंडीशन, जब x1 2 है तब इसमें कितना है 1, फर्स्ट स्ट्रेटेजी 2 है, सेकंड पे 1, ये 2 और ये 1, ये आ गई कंडीशन। फिर 1 0, ये x1 1, ये ध्यान रखना, ये फर्स्ट वाली स्ट्रेटेजी आएगी, सेकंड इधर आएगी, ये 1 और ये 0, ये आ गई कंडीशन, क्लियर। और अब इसके अकॉर्डिंग अपन कंडीशन, ये हुआ 1 0, अब 0 3 0 3, ये आ गई -2 और 2, क्लियर, 3 और 1। लोअर बाउंड्री कौन सी बनेगी, सबसे छोटा एरिया जो x1 के साथ बना, ये भी बना रहा है, ये भी बना रहा है, सारे बनाने से सबसे छोटा कौन सा हुआ ये, क्लियर। इस पे मैक्सिमम हाइट का पॉइंट कौन सा है, P। इससे A को एक्सपेक्टेड ऑफ पे मैक्सिमम होगी, ये P point कहलाता है मैक्सिमम पॉइंट, क्लियर, ये आ जाएगी। तो इस ग्राफ में क्या हो जाएगा, लोअर बाउंड्री में क्या हो जाएगा, ग्राफ में लोअर बाउंड्री में मैक्सिमम हाइट का पॉइंट कौन है? P है। क्लियर? इससे प्लेयर ए को मैक्सिमम एक्सपेक्टेड PM प्राप्त होती है। और P किसका इंटरसेक्शन पॉइंट है, ध्यान से देखना, 1 0 1 0 सेकंड, क्लियर, और -2 और 2, सेकंड और फोर्थ का इंटरसेक्शन पॉइंट है, इससे 2 × 2 की मैट्रिक्स आ जाएगी। अब अपन देखें एक्सपेक्टेड पे ऑफ क्या होगा, मैक्सिमम PM होगी। जो पॉइंट P है, पॉइंट P B की स्ट्रेटेजी कौन सी है, ये अपने पास 1 0, ये 1 0, -2 और 2, सेकंड एंड फोर का इंटरसेक्शन पॉइंट है। और देखो इनका साइन अपोजिट होगा, सेकंड और ये फोर्थ है, स्लोप का साइन अपोजिट, इसका पॉजिटिव इसका नेगेटिव। इससे 2 × 2 की मैट्रिक्स क्या आ जाएगी, 1 0 -2 2, सेकंड और फोर्थ, इधर से फर्स्ट और सेकंड। अब 2 × 2 की मैट्रिक्स का अपने पास फॉर्मूला है, इससे क्या हो जाएगा, ये a11 a12 a21 a22, क्या क्या निकलेगा ध्यान से देखना। x1 direct निकाल लो, 2 - 0, फॉर्मूला लिख लेना, फॉर्मूला पता है अपने को। और क्या हो जाएगा, इन दोनों का सम 3, इन दोनों का सम -2, यानी माइनस के 2। x2 क्या आ जाएगा, इसमें से ये लेस, ये 1 -2 लेस होगा, सॉरी है ना ये, तो और क्या आ जाएगी कंडीशन, 3 और ये -2, तो ये माइनस, ये प्लस का 3 3 यहाँ +2 आ गया ना, 2, और ये कितना आ जाएगा +3 अपॉन 1, तो ये कैसी कंडीशन आ जाएगी 3 की फॉर्म में
मैम वहाँ पे माइनस है ना, 3 माइनस
या माइनस, तो कितना हो जाएगा 2 अपॉन 5, 3 अपॉन 5, दोनों का सम 1 आना चाहिए, पहले 1 नहीं आ रहा था ना, कहीं मिस्टेक की। ये x1 x2, और क्या निकलेगा 2 और 4 है, तो y2 के लिए क्या आ जाएगी, ये कवर कर लें, इस पे से ये लेस कराएं 2 और ये माइनस माइनस 2 अपॉन 5, 4 अपॉन 5, y4 1 minus 0 upon 5 यानी 1 बाई 5। क्लियर। तो इससे क्या आ जाएगी अपने पास ए और बी की ऑप्टिमम स्ट्रेटेजीज और value of the game find कर दें। ये आ जाएगी value of the game. Formula लिखना, अभी मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ, है ना। ये इससे मल्टीप्लाई हुआ 2, ये इससे मल्टीप्लाई हुआ 0 अपॉन 5, 2 बाई 5, इनका सम होता है। क्लियर। अब अपने पास आया प्लेयर ए की ऑप्टिमम स्ट्रेटेजी क्या हो जाएगी 2 बाई 5 और 3 बाई 5, और प्लेयर बी की स्ट्रेटेजी क्या होगी बी के लिए y1 है 0, y2 है 4 बाई 5, y3 0, ये 1 बाई 5, 5 नहीं है 0, जो स्ट्रेटेजीज नहीं है वो 0 की फॉर्म में आ गई और ये वैल्यू ऑफ the game हो गई। एग्जाम्पल फोर्थ, अभी तक अपन ने प्लेयर ए के लिए ग्राफ बनाया, उसके लिए टू स्ट्रेटेजीज थी ग्राफ के लिए, या तो प्लेयर ए या बी के लिए टू स्ट्रेटेजीज होनी चाहिए। तो ए के लिए टू स्ट्रेटेजीज थी, यहाँ ए के लिए x1, x2, x3, x4, x5, उसको नाम दे रखा है फर्स्ट सेकंड थर्ड फोर्थ की जगह a1, a2, a3, a4, a5। Clear. B के लिए है y1, y2, यानी b1 और b2 नाम दे रखा है। ये पे ऑफ मैट्रिक्स गिवन है। तो यहाँ टू रो या कॉलम किस पे आ रहा है, बी के लिए आ रहा है टू कॉलम। तो y2 क्या होगा, y1 plus y2 कितना होगा 1, ये 1 माइनस y1, clear, ये चेंज हो जाएगा। तो यहाँ सैडल पॉइंट निकालना चाहे, रो में मिनिमम क्या है 6 माइनस के 5 माइनस 2 माइनस 2 माइनस 6, कॉलम में मैक्सिमम 7 7। तो यहाँ गिवन पे ऑफ मैट्रिक्स में सैडल पॉइंट नहीं है, यहाँ गिवन पे ऑफ मैट्रिक्स में सैडल पॉइंट नहीं है, क्लियर। तो यहाँ आप कंडीशन इसमें देखिए सैडल पॉइंट नहीं है। अब अपन क्या लें, यहाँ आता था बी की प्योर स्ट्रेटेजी, अब क्या आ जाएगा, उल्टा हो जाएगा, ए डैश प्योर स्ट्रेटेजी कौन सी है, A1 A2 लिखो, फर्स्ट सेकंड लिखो, कैसे भी लिख लो, ये A1 A2 A3 A4 A5, clear. ये आ गई बी की ए की प्योर स्ट्रेटेजी, और यहाँ एक्सपेक्टेड आएगी बी के लिए, B dash expected pay off. तो ए की प्योर स्ट्रेटेजी, अब बी के लिए इसके लिए एक्सपेक्टेड पे ऑफ यानी ईवी क्या हो जाएगा, -6 into y1 plus 7 into 1 minus y। किसके लिए ग्राफ बन रहा है, बी के लिए, है ना, जिसकी इसके लिए एक्सपेक्टेड पे ऑफ फाइंड, जिसमें दो रो या कॉलम होंगे उसी के लिए ग्राफ बनेगा। तो B dash expected pay off ये आ गया, यानी इसको सॉल्व करें, -13 y1 plus 7, 4 y1 minus 5 1 minus y1, तो ये प्लस का 5 y1 और ये कितना हो जाएगा 9 y1 minus 5। Expected of V minus y1 minus 2 1 minus y1, क्या आ जाएगी कंडीशन, तो y1 minus के 2, ये expected of V minus 2 y1 और 5 1 minus y1 minus 7 y1 plus 5, 7 y1 और -6 1 माइनस y1 कितना हो जाएगा 13 y1 minus 6। Clear? ये आ गई अपने एक की प्योर स्ट्रेटेजीज, उसके corresponding B dash expected pay off आ गया। क्लियर? ये कंडीशन आ गई। अब अपन देखें इसमें, इससे एक ग्राफ बनाए। y1 की वैल्यू कहाँ तक है, +7, और y2 की कहाँ है, ये भी +7 तक है। क्लियर? वहां फर्स्ट सेकंड बन रही थी। क्लियर? इसमें उल्टा हो जाएगा, ये फर्स्ट यानी जो y1 है इधर आ जाएगा, y2 इधर आ जाएगा। क्लियर? उल्टा हो जाएगा। ये ले लें हमने 2 4 6 8, ये एक्सपेक्टेड ऑफ we. क्यों? देखो ये y1 आ रहा है, ये y1 की कंडीशन इधर, ये एक्सपेक्टेड ऑफ we, और ये 2 4 6 8 -2 -4 -6। क्लियर? और ये कंडीशन आ जाएगी अपने पास -2 -4 -6, और ये यूनिट लेंथ। क्लियर? y1 और y2 का सम 1। इसमें देखो मैं बोल रही हूँ y1 इधर है, एक्सपेक्टेड ऑफ e, ये नहीं, y ये एक्सपेक्टेड ऑफ e का आ जाएगी कंडीशन ये। क्लियर? ये y1, ये एक्सपेक्टेड ऑफ e, और इधर y1 इधर y1, यानी फिर ये जो फर्स्ट स्ट्रेटेजी और ये सेकंड। अब अपन देखें ये कितना है, -6 और 7। y1 वाला कौन सा है, इधर -6 और 7। क्लियर? ये आ गया ग्राफ -6 और 7। फिर 4 और -5, 4 और -5।
फिर -1 और -2, -1 इधर का और -2, -2 और 5, -2 और 5, 7 और -6, इधर से 7 और -6। क्लियर? ये आ गई कंडीशन। अब इसमें है अपना ये कंडीशन आ जाएगी, किससे इंटरसेक्शन पॉइंट आ रहा है, उसमें था लोअर बाउंड्री पे मैक्सिमम हाइट का पॉइंट, उल्टा अपर बाउंड्री पे मिनिमम हाइट का पॉइंट। अपर यानी ऊपर वाली बाउंड्री, ऊपर वाली बाउंड्री पे ये देखें ये एरिया आ रहा है मान लो, मिनिमम हाइट का पॉइंट, यानी मिनिमम हाइट किससे होनी चाहिए, y1 से। ये पॉइंट ले रही हूँ तो ये हाइट ज्यादा आ रही, तो कौन सी होगी, ये पी पर। किससे बना, -2 और 4, नहीं ये कौन सा है, -2 और 5, -2 के साथ 5 का ऊपर जाएगा थोड़ा ना, ये होगा। ये पॉइंट भी है, ये पॉइंट भी है। कौन से पॉइंट की इस y1 से हाइट कम है, मिनिमम है, ये वाले की। क्लियर? तो जब प्लेयर ए की बात करेंगे लोअर बाउंड्री पे मैक्सिमम हाइट का पॉइंट देखेंगे, इसमें उल्टा अपर बाउंड्री पे मिनिमम हाइट का पॉइंट देखेंगे। क्लियर? ये पॉइंट कैसा होगा, मिनिमैक्स, उल्टा हो जाएगा। बी की बात कर रहे हैं, बी के लिए मिनिमम वैल्यू आनी चाहिए, ए के लिए मैक्सिमम आनी चाहिए। क्लियर? तो ये किस पॉइंट से बना, पी किसके इंटरसेक्शन से बना, -2 और 5, और कौन सी कंडीशन है, 7 और -6। क्लियर? इससे 2 × 2 की मैट्रिक्स आ जाएगी और सॉल्व कर लेंगे।
हाँ, अब अपन देखें अपर बाउंड्री का मतलब जो मैंने ये डार्क कर रखी है ये आ जाएगी, अगर लेना चाहो ये ऊपर वाला है ना, इसमें मिनिमम हाइट का ये दो पॉइंट आ रहे हैं, एक ये और एक ये, तो इसकी y1 से जो हाइट है मिनिमम होनी चाहिए, ये ज्यादा हो रही है, ये कम है, तो मिनिमम हाइट का पॉइंट P वो कैसा होगा, मिनिमैक्स पॉइंट। इससे B की एक्सपेक्टेड ऑफ B कैसी होगी, मिनिमम। वहां मैक्सिमम आ रही थी, P की जो आ रही थी ना अपने ये PM maximum आ रही थी expected of P player A के लिए, इस पे मिनिमम आएगी। तो यहाँ अपन देखें ग्राफ में अपर बाउंड्री में मिनिमम हाइट का पॉइंट P है, जिससे प्लेयर ए बी सॉरी है ना को expected pay off minimum, clear. और पॉइंट P जो है क्या हो जाएगी, player point P player A की टू स्ट्रेटजीज, कौन कौन सी स्ट्रेटजी आ रही है, एक तो आई है अपने पास इधर वाली -6 और ये 7 और -6, y1 का तो क्या है 7, इधर -6, क्लियर, ये इधर लेना, एक तो ये 7 -6 और दूसरी -2 और 5, यानी ये two strategies A4 and A5 का इंटरसेक्शन पॉइंट है, क्लियर। तो ये आ गया 2 का इंटरसेक्शन पॉइंट, और इससे क्या होगी 2 क्रॉस 2 की मैट्रिक्स क्या हो जाएगी -2 5 7 -6, इससे ये हो गया A11 A12 A21 A22।
Clear. और इससे वैल्यूज निकालना है। ये कौन सी है, A4 A5, B1 B2, यानी Y1 Y2, ये X4 X5, X4 और X5 की वैल्यू निकलेगी, बाकी X1 X2 X3 की वैल्यू 0। ऐसे इस पे Y1 Y2 की वैल्यू निकल जाएगी। इससे अपना X4 क्या हो जाएगा, X4 के लिए क्या होगा, A22 minus A21 upon A11 plus A22 minus A12 plus A21, है ना। बोले यहाँ X4 आ रहा है कि X1 और X2 का काम करेगा। ये आ जाएगा अपने -6 -7 A11 और ये -2 -6 माइनस A12 कितना हो गया, -13 -8 और ये माइनस के 12, यानी 30/20। क्लियर। ये आ गई एक वैल्यू। और दूसरी x5, 5 के लिए क्या होगा, A11 minus A12, A11 plus A22 minus A12 A21। A11 क्या हो जाएगा अपने पास, A12 क्या हो जाएगा 5 और ये -20 यानी 7/20। क्लियर। और आ जाएगी अपने पास Y1 Y2 की वैल्यू। Y1 के लिए होगा A22 minus A12 upon A11 A22 minus A12 A21। A22 कितना है अपना -6, A12 कितना है 5 और नीचे वाली वैल्यू -20 यानी 11/20। Y2 की क्या कंडीशन हो जाएगी अपने पास, A11 minus A21 A11 A22 minus A12 A21। A11 क्या हो जाएगी कंडीशन, -2, A21 -7, ये -20, 9/20। तो ए की ऑप्टिमम स्ट्रेटेजी क्या हो गई, क्या हो जाएगी, x1 0 x2 0 x3 0, 30/20 7/20। और बी की ऑप्टिमम स्ट्रेटेजी B के लिए क्या हो जाएगी 11/20 और 9/20। और value of the game, value of the game क्या होगा, V, इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन 12 माइनस 35 अपॉन माइनस 20, यही वैल्यू डिवाइड होगी, तो ये कितना हो जाएगा माइनस 13 अपॉन माइनस 20 यानी 13 अपॉन 20, सॉरी 23 है ना, 23 अपॉन 20, ये वैल्यू ऑफ the game आ गई अपने पास। अब है एल्जेब्रिक मेथड, ये जनरल मेथड है, है ना, किसी भी पेयर ऑफ मैट्रिक्स के लिए सॉल्व कर सकते हैं। ये दे रखा है अपने को, एग्जाम में लिखा हुआ है, एल्जेब्रिक से करो तो इससे कर लेना, या सिंप्लेक्स से लिखा है, सिंप्लेक्स और एल्जेब्रिक दो जनरल मेथड है, क्लियर। बाकी में पर्टिकुलर ग्राफिकल के लिए दो रो या दो कॉलम होने चाहिए, और डोमिनेंस भी जनरल मेथड नहीं है, सारे क्वेश्चंस के लिए वो अप्लाई हो वो जरूरी नहीं है, या सैडल पॉइंट वाले भी सबके लिए अप्लाई हो वो जरूरी नहीं है। पहले सैडल पॉइंट चेक करना चाहे चेक कर लो, नहीं तो डायरेक्ट एल्जेब्रिक से कर रहा है तो डायरेक्ट वो करेंगे ना। <coughs> सॉरी, रो में मिनिमम ले लिया, कॉलम में मैक्सिमम, तो यहाँ गिवन पेयर ऑफ मैट्रिक्स में, here given pair of matrix में सैडल पॉइंट एग्जिस्ट नहीं, क्लियर। अब यहाँ सैडल पॉइंट एग्जिस्ट नहीं है, आप कंडीशन क्या देखें इसमें, इसको एल्जेब्रिक मेथड से सॉल्व करने का, लेट गिवन मैट्रिक्स की value of the game V, concept ध्यान से समझना है ना, value of the game V है। अब अपन देखें -1 into x1, 1 into x2, 3 x3, ये प्लेयर ए की बात कर रहे हैं।
Value of the game क्या है? V। Player ए के लिए गेम की वैल्यू या तो v हो सकती है या v से बड़ी हो सकती है, यानी greater than equal v। Main concept ये ध्यान। प्लेयर बी के लिए बात करेंगे, ये तो v क्या है, वैल्यू ऑफ the game, यानी ए और बी की कंबाइंड फॉर्म की कंडीशन है। तो प्लेयर ए की बात करें, ए की मोस्ट प्रोबेबिलिटी क्या है, जीतने की अपने, तो इसकी वैल्यू या तो v के इक्वल हो सकती है या v से ग्रेटर। दूसरी कंडीशन दूसरे कॉलम से क्या बन जाएगा, 2x1 minus 2x2 4x3 greater than equal v। x1 इस कॉलम से 2x2 minus 3x3 greater than equal v। ये प्लेयर ए की बात है। प्लेयर बी के लिए क्या आ जाएगी कंडीशन, रो से बनेगा minus y1 2y2 y3 less than equal, उल्टा v के इक्वल भी हो सकती है या v से छोटी, क्योंकि प्लेयर बी लॉस की कंडीशन, इसके प्रॉफिट की कंडीशन। ऐसे ही y1 minus 2y2 2y3 less than equal v, 3y1 4y2 less than equal v। And x1 plus x2 सारी स्ट्रेटेजीज का सम क्या होगा, 1। y1 plus y2 plus y3 equals to 1। और ये सारी स्ट्रेटेजीज क्या होगी, x1 x2 x3 y1 y2 y3 greater than equal 0। Clear? ये सारी की सारी पॉजिटिव होगी। अब ये सिस्टम फर्स्ट ले लो, ये सेकंड, ये इक्वेशन थर्ड, ये फोर्थ, ये सारी कंडीशन फिफ्थ। एल्जेब्रिक मेथड क्या होता है कि ये इससे x1 x2 x3 y1 y2 y3 और value of the game find करना। जो गिवन इनइक्वेशन है उनको इक्वेशंस में चेंज करेंगे, यहाँ इक्वल आ जाएगा, यहाँ इक्वल, यहाँ इक्वल। x1 x2 x3 की तीन इक्वेशन ये आ जाएगी, फोर्थ वाली ये। इन चारों को सॉल्व करके x1 x2 x3 की वैल्यू फाइंड करें। और वो ध्यान रखना, वो इस रूल को सेटिस्फाई करनी चाहिए कि x1 plus x2 plus x3 1 होना चाहिए। अगर नहीं आ रही है अपनी ये कंडीशन तो अपन एक किसी को भी इन इक्वेशन की फॉर्म में ही रखेंगे, इक्वेशन में चेंज नहीं करेंगे। पहले अपन सिंबल चेंज करा के देखते हैं कैसे वैल्यू आती है नहीं आती है। तो सिस्टम फर्स्ट में इन इक्वेशंस को इक्वेशन में चेंज कराने पर क्या आ जाएगा, minus x1 plus x2 plus 3x3 is equals to v, और ये 2x1 minus 2x2 plus 4x3 is equals to v, और x1 plus 2x2 minus 3x3 is equals to v। कैसे भी सॉल्व कर लो, मैंने इन दोनों को ऐड करा दिया, फिफ्थ तक है 6 7 8, मैं 6 प्लस 8 कर रही हूँ, क्या आ जाएगा, x1 हट गया, x3 हट गया, 3x2 किसके इक्वल हो जाएगा, 2v, तो x2 कितना हो जाएगा, क्लियर, x2 की वैल्यू आ गई। अब इसमें क्या करेंगे, x2 की वैल्यू इन तीनों में रख दो या इन दो में ही रख दो और सॉल्व कर लें इनको। क्लियर, कैसे भी कर लो। ये x2 क्या गई, अब यहाँ मैं करूं ये हो गया, और इन दोनों को अपन क्या करते हैं, लेस कराएं, इससे नहीं आ रही है कंडीशन है ना, इन दोनों को ऐड कराएं तो क्या आ जाएगा, x2 हट जाएगा, किसमें आ जाएगी, x1 x3 और v की फॉर्म में। और यहाँ डायरेक्ट कैसे भी कर लो, x2 की वैल्यू मैंने 6 7 8 में रख दी, तो किसमें इक्वेशन आ जाएगी, x1 x3 और v की फॉर्म में। x1 x3 और v की फॉर्म में आ गई, उसको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से सॉल्व कर सकते हैं, उनसे x1 x2 x3 v की वैल्यू निकाल लेंगे और यहाँ चेक करके देखेंगे इनका सम 1 आ रहा है नहीं आ रहा है, तो सही है वैल्यू। ऐसे ही अपन जो सिस्टम सेकेंड है उनमें भी इन इक्वेशंस को क्या करेंगे, इक्वेशंस में चेंज करेंगे। y1 y2 y3 की वैल्यू निकालें v की, दोनों से v की वैल्यू सेम आनी चाहिए। क्लियर, और ये सारी वैल्यूज ग्रेटर देन इक्वल 0 होनी चाहिए, तो अपना सॉल्यूशन हो जाएगा। और अगर नहीं आ रहा है तो किसी इन इक्वेशन को अपन इक्वेशन में ही रख के उसको सॉल्व करेंगे। क्या करें, x2 की वैल्यू आ गई, मैं कर रही हूँ 6 और 8 को लेस करा दें ना, तो क्या आ जाएगी, x1 x2 x3 की कंडीशन आ जाएगी, और x2 की वैल्यू रख दे उसमें, कुछ भी कर लो, ये ले लें अपन बाय इक्वेशन 6 माइनस 7 क्या आ जाएगा, minus 3x1 3x2 minus x3 is equal to 0। Clear, ये आ जाएगी कंडीशन। इन दोनों को लेस करा, v हट गया, ये माइनस का होगा माइनस 3x1, ये 3x2 minus x3 equals to 0। ऐसे ही मान लो मैं 7 माइनस 8 करूँ, क्या आ जाएगा, x1 minus 4x2 plus 7x3 is equals to 0। Clear? इनको क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से करें, 9 10। अगर तीन वेरिएबल है, कांस्टेंट 0 है, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से कर सकते हैं। तो ये क्या आ जाएगा, बाय इक्वेशन 9th and 10th क्या आ जाएगी, x1 x2 x3। और चाहे x2 की वैल्यू रख के भी कर सकते थे, है ना, x2 की वैल्यू रख दी, फिर x1 x3 और v में कंडीशन आ जाएगी। x1 के लिए क्या कॉन्सेप्ट होगा, 3 - 4 -1 7, x2 के लिए -1 7 -3 1, x3 के लिए -3 1 3 -4। क्या हो जाएगा, 21 प्लस 4 -4 हो गया है ना, तो कितना हो जाएगा 17। 21 ये प्लस 4 -4 17, और x2 ये कितना हो जाएगा -1। क्लियर? ये हुआ -1 प्लस 21 तो कितना हो जाएगा 20। ये हो गया ना -1 प्लस 21 यानी 20। और x3 की कंडीशन क्या आ जाएगी, प्लस 12 -3 यानी 9। इसको के लेट कर लो। क्लियर? x1 x2 x3 की वैल्यू आ जाएगी। x1 कितना हो गया 17 के, x2 20 के, x3 9 के। इसको किस पे पुट कर दें, थर्ड में। के आ जाएगा, के आ जाएगा तो x1 x2 x3 की वैल्यू आ जाएगी। अब x2 की वैल्यू यहाँ रख दो तो v आ जाएगा, value of the game. Clear? फिर वैल्यू ऑफ the game दोनों में सेम है। अब मैं इनमें भी इन इक्वेशन को इक्वेशन में चेंज करूंगी, v की वैल्यू रख दूंगी, y1 y2 y3 की वैल्यू आ जाएगी। क्लियर? वो सॉल्यूशन हो जाएगा। तो अपन x1 x2 x3 की वैल्यू पुट कर दें फोर्थ में, पुटिंग इन इक्वेशन फोर्थ, तो क्या हो जाएगा 17 प्लस 20 प्लस 9 k is equals to 1, कितना हो जाएगा 29। क्लियर? 29 और ये कितना हो गया 39 यानी 46, 1/46। कर लूं, तो क्या कंडीशन आ गई अपने पास, ये सॉरी थर्ड थी है ना, x1 x2 x3 third में रखा। x1 कितना आ गया 17/46, x2 क्या हो गया 20/46, x3 हो गया 9/46, और इसको अपन किस में पुट कर दें, x2 क्या था 2v/3, यानी 20/46 2v/3, v कितना हो जाएगा 30/46, क्लियर, यानी 15/23। ये वैल्यू ऑफ the game आ गई। तो एक ही ऑप्टिमम स्ट्रेटेजी क्या हो जाएगी, 17/46, 20/46, 9/46, value of the game. अब y की निकालनी है, तो क्या लें, सिस्टम सेकंड में इन इक्वेशन को इक्वेशन में चेंज करें, क्या आ जाएगी अपने पास ये कंडीशन, -y1 2y2 y3 v के equal, y1 minus 2y2 2y3 v के इक्वल, v अपना कितना है 15/23, और ये 3y1 plus 4y2 minus 3y3 v यानी 15/23। 10 तक तो इक्वेशन आ गई, 11 12 13। ध्यान से देखना, मैं इन दोनों को कर लूँ ऐड, ये y1 हट जाएगा, y2 हट जाएगा, 11 प्लस 12, y1 हटा y2 हटा, 3y3 किसके इक्वल हो जाएगा 15/23, y3 क्या हो जाएगा 5/23। क्लियर, y3 की वैल्यू आ गई, इसको किसी भी दो इक्वेशन में रख दो, y1 y2 की भी वैल्यू आ जाएगी। सिंपल हो रहा है, y3 की वैल्यू रख के निकालना, तो ये क्या आ जाएगा y1 y2 की वैल्यू मैं डायरेक्ट लिख रही हूँ 7/23। जब इसको सॉल्व किया 3y3 तो ये 15/23 2 टाइम्स आ रहा है, तो ये 2 भी आएगा। क्लियर, 3 5 से 15 और ये 10 आ जाएगा, 10/23। y1 की वैल्यू ये और y2 की आ जाएगी अपने पास 6/23 आ गई। तो ये आ गया अपना प्लेयर ए की ऑप्टिमम स्ट्रेटेजी।
क्या हो जाएगी ए की 17/46, 20/46, 9/46। और बी के लिए, बी की ऑप्टिमम स्ट्रेटेजी क्या हो जाएगी 7/23, 6/23, 10/23। और वी कितना होगा, वैल्यू ऑफ गेम 15/23। ये आ गया अपना सॉल्यूशन।